Hello everyone, welcome back to my channel viewers. कैसे हो आप सब लोग गाइस? I hope आप सब लोग खुश होंगे और अपना अच्छे से ध्यान रख रहे होंगे। ठंडी बहुत पड़ रही है तो अपने अच्छे से ध्यान रखना है Viewers. ओके, तबीयत तबीयत का ध्यान रखना बहुत स्पेशली, आजकल जल्दी से हो जाता है वो जुकाम सर्दी वगैरह, तो ध्यान रखना अपना। सबसे पहले Viewers आज हम यहाँ पे देखेंगे आपके पर्सन के मन में इस वक्त, जिस वक्त इस रीडिंग को आप देख रहे हो, उनके मन में क्या कुछ चल रहा है, उनकी Current Energy, Current Feelings आपको लेके क्या है, तो ये चेक करने वाले हैं। एक जनरल रीडिंग है Viewers, आपसे जितना भी रेजोनेट करे वो क्लेम कर लें, जो आपसे रेजोनेट नहीं करता उसे जाने दीजिएगा। रीडिंग को Viewers प्यारा सा लाइक देना बिल्कुल ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर नहीं किया है तो ऐसी और रीडिंग्स के लिए। पर्सनल रीडिंग के लिए Viewers आप मुझे ऊपर दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर अपना मैसेज सेंड कर सकते हैं। जो भी इन्फॉर्मेशन आपको पर्सनल रीडिंग, रीडिंग से रिगार्डिंग चाहिए होगी वो आपको वहाँ पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो चलिए देखते हैं कि आपके पर्सन के इस वक्त की क्या फीलिंग्स हैं आपको लेके। अपने पर्सन के बारे में सोचिए, अपने माइंड, माइंड को बहुत शांत रखने की कोशिश करिएगा, डीप ब्रेथ लीजिए, माइंड को रिलैक्स करिए। माइंड को बिल्कुल शांत होना बहुत ज़रूरी होता है और टेंशन को थोड़ा सा रिलीज़ करिए। फिर देखते हैं कि आपके पर्सन के मन में यहाँ पे क्या है। प्लीज़ यूनिवर्स बताएँ क्या है इनके पर्सन के मन में आज रात। Okay, so we have, uh, blessed energy है यहाँ पे। Okay, yin, never ending story, bottom से है न्यू लाइफ। ओके, तो एनर्जी तो बहुत ही, uh, प्रोमिनेंट यहाँ पे निकल के आई है I think. Okay, सबसे पहले मैं आपको जब तक फ़िलहाल कुछ नंबर्स यहाँ पे बता देती हूँ जो नंबर्स मेरे पास यहाँ पे हैं। ओके, सो मेरे पास यहाँ पर आया है ट्वेंटी टू, टू नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए। Okay, two number thirty seven, thirty nine, ये कुछ नंबर्स या एज हो सकती हैं या कुछ मंथ हो सकते हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। ओके, सो let's see, देखते हैं आपके पर्सन के मन में आज रात आपके लिए क्या फीलिंग्स और भावनाएँ हैं, क्या है उनके मन में जो आपके लिए वो करना चाहते हैं या कर, सोच रहे हैं। Okay, so please universe, please angels बताएँ इनके पर्सन के मन में क्या कुछ है, क्या है इनके पर्सन के मन में आज रात। आप उनकी, अ, ड्रीम गर्ल हो सकती हैं, कुछ लोगों के लिए एनर्जी है, या ये आपकी ड्रीम गर्ल हो सकती हैं, लेकिन मुझे ज़्यादातर एनर्जी ये दिख रही है कि मोस्ट ऑफ द केसेस में, अ, आप उनके लिए एक बहुत ही ब्यूटीफुल पर्सन हैं यहाँ पे। जैसे कि वो आज मुझे ऐसा ही फील हो रहा है जैसे कि वो आपको पाके अपनी लाइफ में बड़ा सुकून सा महसूस कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए गाइज ये एक मैसेज यहाँ पे चैनल हुआ है। ओके, नाइन ऑफ कप्स, कह रही हूँ ना, वो उनके लिए ड्रीम पर्सन हो आप उनके लिए। नाइन ऑफ कप्स भी यहाँ पे एक ड्रीम एनर्जी को कहीं ना कहीं रिप्रेजेंट करता है कि वो पर्सन चाहता क्या है, उसकी डिज़ायर क्या है, वो किस तरह के ख्वाब देखता है। तो ये जो ख्वाब है आपके पर्सन का है आपके लिए, देख रहे हो, ये पर्सन व्यूअर्स आपको इसी तरह से अपनी लाइफ में चाहता है, ये चाहती है। आप उनके लिए बहुत ही ब्यूटीफुल पर्सन हो हर तरह से, हर लिहाज से। आप एक अबंडेंट पर्सन हो जो कि उनकी लाइफ में ना हर वो खुशी दे सकता है जो उनको कहीं और से मिल नहीं सकती है, या जिस खुशी की कल्पना, जिस समय की कल्पना या जिस तरह की लाइफ की कल्पना उन्होंने कभी की थी, वो आपके ऊपर आके उनकी कंप्लीट होती है। ठीक है, तो ये एक मैसेज व्यूअर्स यहाँ पे मिला है हमारे को। और, अ, यहाँ पे हमारे पास क्वीन ऑफ वैंड है। You are most attracting person, अपने पर्सन के लिए आप हो। Okay, page of coin, page of sword, the tower की एनर्जी है यहाँ पे। ओके, इस टावर की एनर्जी को मैं क्लैरिफाई करना चाहूँगी, ये टावर यहाँ पे क्या कर रहा है, प्लीज़ यूनिवर्स बताएं ये टावर यहाँ पे क्या कर रहा है। Okay, so we have the queen of wands and the strength, eight of wands, three of wands. Okay, three of sword. अच्छा, टावर यहाँ पे है, बॉटम से हमारे पास इसको हिट कर रहा है किंग ऑफ कप्स के साथ में। ओके, सो यहाँ पे हमने जो ये कार्ड निकाले हैं, आई थिंक गाइज ये सिर्फ एक क्लैरिफिकेशन कार्ड है। इनको हम यहाँ पे आपकी ये स्टोरी को बयां करते हैं कि आपकी लाइफ में एक्चुअल में ये जो पर्सन है जब आपके साथ में इतना एक खूबसूरत सपना कहीं ना कहीं बुन रहा है तो उसको ये टावर मोमेंट क्यों देखना पड़ रहा है। ठीक है, तो व्यूअर्स सबसे पहले यहाँ पे ये नज़र आ रहा है कि आज आपके पर्सन व्यूअर्स सबसे पहले तो आपके लिए एक तरह का अट्रैक्शन बहुत महसूस कर रहे हैं। ये अट्रैक्शन की एनर्जी गाइस तो मुझे तो साफ नज़र आई गई थी जब मैं कार्ड निकाल रही थी, तो ही मैंने फर्स्ट एनर्जी में ये चीज़ें कैच कर ली थी। ऐसा नज़र आ रहा है व्यूअर्स कि ये जो पर्सन है आपका, सबसे पहले तो आपके प्रति आज अपने दिल में बहुत ही ज़्यादा एक तरह का अट्रैक्शन, प्यार, लव, कनेक्शन और एक ज़रूरत को महसूस करता हुआ या करती हुई मुझे नज़र आ रहा है। ये पर्सन कहीं ना कहीं व्यूअर्स यहाँ पे ये कहने की कोशिश कर रहा है कि आप उसकी लाइफ में आए हो, ठीक है, आप उसकी लाइफ में उसको मिले हो, चाहे जिस भी तरह से आप मिले हो, लेकिन वो कहीं ना कहीं ये मानने की कोशिश कर रही है, ये कर रहा है कि आपका आना उसके लिए एक तरह की ब्लेसिंग से कम नहीं है, उसके लिए एक अपॉर्चुनिटी है अपनी लाइफ को बेहतर तरीके से जीना। क्योंकि यहाँ पे देख पा रही हूँ व्यूअर्स इस पर्सन का कहीं ना कहीं आपके लिए दुआएं मांगना, आपके लिए आपका होने का जैसे कि शुक्रिया अदा करना व्यूअर्स, ये बहुत बड़ी बात यहाँ पे नज़र आ रही है। मैं ऐसा देख पा रही हूँ व्यूअर्स ये पर्सन यही कहने की यहाँ पे कोशिश कर रही है, कर रहा है कि आप एक ऐसे पर्सन हो जिसके लिए उन्होंने या तो कभी दुआएं मांगी हैं या फिर उन्होंने कहीं ना कहीं, जैसे कि जिस लाइक का एग्जाम्पल देने की कोशिश करती हूँ आपको, जब कोई पर्सन को उसका एक ऐसा पार्टनर मिल जाए जिसमें उसको हर तरह की मतलब कहते हैं ना जो उसने चेकलिस्ट बनाई होती है कि मेरा पर्सन खूबसूरत होना चाहिए, मेरा पर्सन दिल का साफ़ होना चाहिए, वो मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करे, वो मेरी केयर करे, वो मेरी खुशियों का ध्यान रखे, मेरे दुख सुख में मेरा साथ दे, ठीक है। मैं रोऊं तो मुझे हंसाने की कोशिश करे, अगर मैं दुख मतलब मैं किसी प्रॉब्लम में फंस जाऊं तो वो मुझे उस प्रॉब्लम से निकालने का सलूशन बताए या मेरी मोटिवेशन का काम करे, मुझे स्ट्रेंथ दे, मुझे पावर दे। तो एक वैसे ही पर्सन व्यूअर्स यहाँ पर आप हो जो यहाँ पे आपके पर्सन की लाइफ में मुझे नज़र आ रहा है। अब व्यूअर्स यहाँ पे नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी एक तरह की मैनिफेस्टेशन को कंप्लीट होना दिखाती है, जो कहीं ना कहीं यही दिखा रही है कि ये पर्सन व्यूअर्स आपके साथ में एक ऐसी लाइफ को यहाँ पे विजुअलाइज कर रहा है या कर रही है, जैसे कि वो इसी तरह से आपकी लाइफ के आपके साथ में अपनी लाइफ को जीना चाहती है या चाहता है। लेकिन यहाँ पे व्यूअर्स जैसे कि हमने देखा था टावर मूवमेंट आपके कनेक्शन में प्रेजेंट हो सकता है या आया था, जिससे आपके पर्सन व्यूअर्स आज नज़र आ रहा है कि ये एक न्यू लाइफ की एनर्जी जो यहाँ पे रिप्रेजेंट हो रही है वो यही दिखा रही है कि नो डाउट टावर मूवमेंट आया आप दोनों के कनेक्शन में, जहाँ पे चीज़ें मिली आपको थ्री ऑफ सोर्ड की, आपको या फिर आपके पर्सन को। मे भी हो सकता है कि कुछ लोग ऐसे हों जहाँ पर आपको मिला हो थ्री ऑफ सोर्ड इस पर्सन के द्वारा, जैसे कि जो कहीं ना कहीं आप दोनों ने मिलकर सपने सजाए थे वो सपने टूटे, बिखरे, ख़त्म हुए। थ्री ऑफ सोर्ड मतलब दिल के टुकड़े होना, दिल की ख्वाहिशें पूरी ना होना, या फिर जो उम्मीदें आप दोनों ने एक दूसरे के साथ में मिलकर सजाई थी, सपने सजाए थे, वो सपने कहीं ना कहीं चकनाचूर हुए। मैं ये नहीं कह रही व्यूवर्स कि हर एक किस्से में कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी ही होगी, कुछ ऐसे भी यहाँ पे मुझे जैसे कि रिश्ते नज़र आ रहे हैं जहाँ पर आप दोनों एक दूसरे के लिए आज भी लॉयल हो, आज भी एक दूसरे से प्यार करते हो, पर जैसे कि आप दोनों का जो एक दूसरे के साथ में ज़िंदगी जीने का जो सपना हो सकता है, एक दूसरे का होने का, एक दूसरे से शादी करने का जो सपना हो सकता है, वो शायद किसी अननेचुरल डिजास्टर की वजह से, अन अनफॉरसीएबल डिजास्टर जिसे हम कहते हैं, जिसको आप कंट्रोल नहीं कर सकते, उसकी वजह से, जैसे कि वो होना तय था, ठीक है, होना तय इसलिए हुआ या तो आपके पर्सन ने भी बस यहाँ पे स्ट्रेंथ नहीं दिखाई या फिर आपकी वजह से कुछ चीज़ें गड़बड़ हो गई, राइट। जैसे कि आप या तो वो चीज़ें ओवर ले गए, ओवर मतलब कहीं ना कहीं पकड़ के बैठ जाना किसी बात को, ठीक है, या फिर आपके पर्सन ने कहीं ना कहीं उन समय, जिस समय इस कनेक्शन के लिए ज़रूरत थी एक स्टेप लेने की, अपनी तरफ से कोशिशें पूरी करने की, ठीक है, वो कहीं ना कहीं आपके पर्सन ने नहीं की। आज मुझे इस एनर्जी में अगर मैं देखूँ viewers, most most of the cases में यहाँ पे मुझे फेमिनाइन एस्पेक्ट कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है। यहाँ पे भी यिन की एनर्जी है, यहाँ पे भी क्वीन ऑफ पेंटिकल है, यहाँ पे क्वीन ऑफ वैंड की एनर्जी है। क्वीन एनर्जी गाइस इस, इस, इस रीडिंग के अंदर मुझे थोड़ी ज़्यादा ही नज़र आ रही है। मे बी हो सकता है ये जिस पर्सन के लिए आप देख रहे हो ये कहीं ना कहीं आपकी एक वाइफ हो सकती हैं, ठीक है, या फिर आपकी कोई जीएफ हो सकती है, गर्लफ्रेंड हो सकती हैं, राइट। या फिर कहीं ना कहीं व्यूअर्स ऐसा नज़र आ रहा है, देखो यहाँ पे वैसे हर पर्सन की बात हो रही है, लेकिन अगर ये आपके फेमिनाइन एस्पेक्ट है आपका पर्सन, या उसके अंदर फेमिनाइन एस्पेक्ट कुछ ज़्यादा है, जैसे कि वो एक मतलब सॉफ्ट हार्ट बहुत ज़्यादा है, आ, मतलब अपने अंदर वो मस्कुलिन एनर्जी को ज़्यादा या तो वो ओवर नहीं होने देता, उसको पकड़ता नहीं है, ठीक है, आप समझ पा रहे हो ना, जैसे कि यहाँ पे क्वीन ऑफ वैंड की एनर्जी भी यही दिखा रही है कि इस पर्सन के अंदर हिम्मत तो है। एक जो क्वीन किंग ऑफ वैंड होता है ना, वो ये होता है कि उसके अंदर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग डिसीजन लेता है, उस पर अड़िग रहता है, जब तक उसे पूरा नहीं कर लेता वो उसके ऊपर टिका रहता है, फिर उसकी लाइफ में जो भी आए उसका बिल्कुल डट के सामना करता है। क्वीन ऑफ वैंड भी वैसा ही करती है, पर इसके अंदर एक फेमिनिन एस्पेक्ट होता है कि कहीं ना कहीं ये सिचुएशन के हिसाब से अपने आप को ढाल लेती है। ठीक है, सिचुएशन के हिसाब से अपने आप को या तो अपने ये एक्शन को मोल्ड करती है या फिर किस तरह से अपने एक्शन में कुछ ऐसे परिवर्तन लेके आती है जिससे जो अगर इसको डाउट होता है कि कुछ चीज़ें बिगड़ रही हैं तो ये उन चीज़ों को वहीं पर रोक देती है या फिर कहीं ना कहीं अपने स्टेप बैक लेती है। तो यही देखा जा सकता है बस कि कहीं ना कहीं यहाँ पर आपके पर्सन अगर एक मेल भी हैं, राइट, तो उन्होंने या तो अपनी स्ट्रेंथ को नहीं समझा, अपनी पावर को नहीं समझा, और कुछ चीज़ें उन्होंने अपने ईगो में आके हो सकता है या फिर अपने बहुत ज़्यादा गुस्से वाले दिमाग की वजह से हो सकता है कि उन्होंने वो चीज़ें बिगाड़ दी आपके रिलेशनशिप के अंदर। तो यहाँ पे व्यूअर्स ऐसा ही नज़र आ रहा है कि इस पर्सन ने ये कहने की यहाँ पे कोशिश की है कि अगर हो सकता है व्यूअर्स, जैसे कि एक और मैसेज मुझे मिल रहा है कि ज़रूरी नहीं है व्यूअर्स कि यहाँ पे आपके पर्सन ने ही हर चीज़ बिगाड़ी है। कुछ लोगों के लिए ये भी एनर्जी गाइस मुझे मिल रही है कि आपके पर्सन को व्यूअर्स ये भी डाउट हो सकता है कि आपने जैसे किसी के साथ में मिलके इनको धोखा दिया, जैसे किसी और के साथ में रिलेशनशिप बनाना, आ, मतलब इन्होंने या तो आपको कैच आउट कर लिया, पकड़ लिया आपको, राइट, और इस वजह से आपके पर्सन ने कहीं ना कहीं यहाँ पर ये ऐसा फील किया कि आपने इनके प्यार की वैल्यू नहीं की या फिर आपने इनके प्यार की कदर नहीं की, राइट। तो दोनों ही तरह के वाइस वर्सा इस एनर्जी के लिए ना, वाइस वर्सा मतलब अगर ये थ्री ऑफ सोर्ड आया है इस रीडिंग के अंदर, या तो ये आपको मिला है या फिर आपके पर्सन को मिला है, लेकिन मिला ज़रूर है। और ये थर्ड पार्टी कोई हो सकती है या फिर यहाँ पे लैकिंग हो सकती है, कोई ईगो होना या फिर अपनी स्ट्रेंथ को ना समझना या कोई चीज़ें कहीं ना कहीं बहुत बिना सोचे समझे कोई एक्शन लेना, जिस वजह से चीज़ें कहीं ना कहीं ख़राब हो गई आप दोनों के रिलेशनशिप में, यानी जो आप दोनों ने सपने सजाए थे वो सपने टूट गए, बिखर गए। तो यहाँ पे यही चीज़ें गाइज मुझे नज़र आ रही है, चाहे सिचुएशन आपकी जो भी हो, लेकिन ये पर्सन आज ऐसा ही महसूस कर रहा है कि अब चीज़ें शायद बेहतर हो सकती हैं, अब शायद इनके ड्रीम आपको लेके पूरे हो सकते हैं, जो चीज़ें पहले रुक गई थी अब वो कंप्लीट हो सकती हैं। टाइम हो सकता है व्यूअर्स, हो सकता है किसी के कनेक्शन को यहाँ पे ब्रेकअप को वन ईयर हो सका हो चुका हो या फिर वन ईयर से ज़्यादा भी हो चुका हो, लेकिन हाँ ये नज़र आ रहा है कि ये जो पर्सन है आज आपका यही कहने की कोशिश कर रहा है कि चलो टावर मोमेंट आया कोई बात नहीं है, लेकिन क्या हम एक बार फिर से नई शुरुआत कर सकते हैं, क्योंकि टू ऑफ वैंड के साथ में जजमेंट आया है यहाँ पे, जो यही दिखा रहा है कि कहीं ना कहीं आज ये पर्सन यही इसने या तो डिसीजन लिया है या <clears throat> कहीं ना कहीं वाइट डिवाइन साइड, जैसे कि डिवाइन ने एक समय जो आपके लिए था, जो आपकी कहीं ना कहीं कर्मा चल रहे थे, एक जो टावर मूवमेंट एक कर्मा साइकिल को भी यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है, जैसे कि वो कुछ समय था जो आज आपका कहीं ना कहीं मुझे ऐसा नज़र आ रहा है जिसका समय ख़त्म होने का टाइम आ चुका है, जिसका जजमेंट डे कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में बहुत जल्दी आने वाला है या आ चुका है, जो यही दिखाता है कि अब चीज़ें बेहतर होंगी, चीज़ें सॉर्ट आउट होंगी और ये पर्सन भी ये ऐसा ही चाहता है। ये आपके साथ में एक न्यू लाइफ चाहता है, क्योंकि न्यू लाइफ की एनर्जी गाइज मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है, राइट। क्योंकि न्यू लाइफ ये पर्सन आपके साथ में जा, जाता है या चाहती है। जैसे कि इसको कहते हैं ना वेकअप कॉल मिल जाना, एक नींद से जाग जाना, ये नींद के जागने की एनर्जी होती है। लेकिन टावर मोमेंट में यहाँ पर एक ऐसे एक, एक ऐसे कहते हैं ना अवेकनिंग को दिखाता है जहाँ पर इंसान को रियलाइजेशन हो जाए कि वो अपनी लाइफ में क्या कर रहा है, क्या वो गलत रास्ते पे है, क्या वो सही रास्ते पे, उसको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, इन चीज़ों का रियलाइजेशन ये कार्ड करवाता हुआ यहाँ पे नज़र आ रहा है। जैसे इस पर्सन को पता लग चुका है इसको अपनी लाइफ में क्या चाहिए। मैं भी यहाँ पे व्यूअर्स हो सकता है बहुत टाइम से आपके पर्सन ने ये कनेक्शन येस नो के बीच में टाल रखा हो कि येस करेंगे नो करेंगे, कभी हाँ कभी ना, कभी कुछ कभी कुछ, जो गोलमोल बातें हो सकती है वो आपके पर्सन की तरफ से आपको सुनने को मिली हों। लेकिन आज व्यूअर्स यहाँ पे ऐसा नज़र आ रहा है कि ये जो पर्सन है आपको गोलमोल बातें नहीं, यहाँ पर अपना कमिटमेंट देना चाहता है, आपको साथ में रखना चाहता है अपने अपनी लाइफ में। यहाँ पे बस एनर्जी काफ़ी पॉजिटिव आई है। किसी तरह से जैसे कि पास्ट कुछ बातें हो सकती है जिससे कि निकालने की कोशिश की जा रही है आप और आपके पर्सन को। आपके पर्सन भी बस यही चाहते हैं कि पास्ट में चाहे जो भी हुआ हो, चाहे जिस भी तरह से, चाहे आप हर्ट हुए चाहे ये हर्ट हुए, लेकिन हाँ अब एक नई शुरुआत की जा सकती है ताकि ये सिचुएशन जो अभी आप दोनों के बीच में चल रही है, तनातनी वाली सिचुएशन है या ब्लॉकेजेस वगैरह जो चल रहे हैं आप दोनों के बीच में, उनको ओवरकम अप किया जाए, राइट। तो व्यूअर्स यहाँ पे पेज ऑफ सोर्ड की एनर्जी जो यही दिखाती है कि आज आपके पर्सन एक नए विजन के साथ में, एक नई थिंकिंग के साथ में इस कनेक्शन को देख रहे हैं। उनके मन में यही है कि एटलीस्ट अब हम एक नई शुरुआत दोनों मिलके करेंगे और इस ड्रीम का जो हम दोनों ने एक दूसरे के साथ में देखा है, जो इनको बहुत ज़्यादा कहते हैं ना प्यारा है, ये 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 जो सपना है आप दोनों को एक दूसरे की, कहते हैं ना ये एक दूसरे के साथ में जस्ट लाइक अ कपल, ये ये विश फुलफिलमेंट है व्यूअर्स यहाँ पे आप दोनों की। वो मुझे आपके पर्सन व्यूअर्स यहाँ पे चाहते हुए पाते हुए नज़र आ रहे हैं। वो यही चाहते हैं कि अब दोनों में जो भी दरार है उसको ख़त्म किया जाए, उसको फिलअप किया जाए और एक नई शुरुआत आगे की जाए, क्योंकि टाइम आ गया है आगे बढ़ने का, ठीक है, अपनी लाइफ में कहीं ना कहीं चीज़ें सही करने का। तो ये व्यूअर्स आपके पर्सन की आज मुझे यहाँ पे रीडिंग नज़र आ रही है, जो यही दिखाती है कि आप मोमेंट आपकी लाइफ में देखने को आपको इस पर्सन की तरफ से मिल सकते हैं। ये पर्सन व्यूअर्स आपके लिए कुछ ऐसे एक्शन करे के दिखाएगा या दिखाएगी जिससे आपको ये जो पेन कहीं ना कहीं आप अपनी लाइफ में वियर कर रहे हो, सफ़र कर रहे हो, ये चीज़ें कहीं ना कहीं जल्दी से रिमूव हो जाएं। ओके, राशि की अगर हम बात करें व्यूअर्स तो राशि यहाँ पे सारी ही प्रेजेंट है। ओके, सारे जो एलिमेंट है वो यहाँ पे प्रेजेंट है, तो कोई भी राशि ऐसी नहीं है जो यहाँ पे प्रेजेंट ना हो। ओके, सो व्यूअर्स यहाँ पे चलिए देखते हैं क्या है आपके पर्सन के यहाँ पे चैनल मैसेज आपको लेके, क्या कहना चाहते हैं वो।
I am secretly obsessed with you, वही है व्यूअर्स, यहाँ पे प्यार ही है उनके दिल में, आपको लेके कुछ और नहीं है, सिर्फ प्यार नज़र आ रहा है आज मुझे। ऑब्सेशन की गाइज एनर्जी यही दिखाती है कि एक पर्सन किसी के लिए एक एक अट्रैक्शन को महसूस कर रहा है। You are sexy body has drawing me, वही व्यूअर्स यहाँ पे अट्रैक्शन ही है, ठीक है। जैसे कि आपकी, आपका जो आकर्षण है वो आपके पर्सन को आपकी तरफ आकर्षित कर रहा है। I am deeply sorry that I walk away from you, आपके पर्सन ये कहने की कोशिश करें कि मुझे इस बात का खेद है, मुझे सॉरी भी फील हो रहा है कि मैंने तुमसे वॉक अवे किया है, तुमसे दूरियां बनाई हैं, right. My heart belongs to you, आपका इनका दिल आपके लिए जैसे कि है, उन्होंने रिज़र्व कर दिया, लिख दिया है, दिल पे तुम्हारा नाम लिख दिया। शायद कोई गाना भी ऐसा है कि पता नहीं होगा शायद। Just say something to me, ये चाहते हैं कि आप उनसे बात करें, अपनी तरफ से अप्रोच करें, या फिर उनसे अगर वो आपको अप्रोच कर रहे हैं तो आप उनको कहीं ना कहीं कम्युनिकेट करें, ठीक है। तो ये कुछ मैसेजेस यहाँ पे मिल रहे हैं। I really hate not communicating, जैसे कि इनको बुरा लग रहा है आपसे बात ना करना, कम्युनिकेट ना करना, जितना कि ये चाहते हैं, ठीक है। ये जितना चाहते हैं उतना आपसे आई थिंक बात नहीं कर पा रहे हैं या बात नहीं हो रही है, तो इस बात का आपके पर्सन को कहीं ना कहीं बुरा भी लग रहा है, ओके। ये इस बात को लेके भी एक सॉरी फील कर रहे हैं। I appreciate the lesson you taught me, I think आपने अपने पर्सन को कोई लेसन सिखा दिया है, ठीक है। जैसे कि उनको एहसास हो गया है कि आपका होना इनके लिए कितना इम्पोर्टेंट रखता है। I just want to be friend, okay. I forgive you, देखो मैंने बोला था ना, हो सकता है कुछ लोग ऐसे हों व्यूअर जिन्होंने आपने पर्सन को मे बी हो सकता है उनको एहसास हुआ हो, उनको ऐसा लगा हो, मे बी गलत फहमी हो चाहे जैसी भी हो, लेकिन ये कह रहे हैं कि मैं आपको माफ़ कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, ओके। तो ये भी व्यूअर्स यहाँ पे मैसेज है। लास्ट मैसेज लेते हैं। My pride and ego affected this connection, उनका जो ईगो है, उनका जो प्राइड है, उनका अहंकार हो सकता है, गुस्सा हो सकता है किसी बात को लेके, वो कहीं ना कहीं इस कनेक्शन को जैसे कि इफेक्ट कर रहा है, राइट। तो ये कहीं ना कहीं जो मैसेजेस निकल के आए हैं वो यही दिखाते हैं इस पर्सन के दिल में आपको लेके प्यार भी है लेकिन थोड़ा गुस्सा भी है, फ्रस्ट्रेटेड भी हैं आपके। कुछ ऐसा हो सकता है कि आपने कुछ ऐसा करके दिखा दिया हो, कुछ ऐसा बोला हो, या फिर इन्होंने कुछ ना कुछ ऐसा सोच लिया हो, जैसे कुछ इनकी गलतफहमी हो गई हो। तो ये कुछ ना कुछ चीज़ें जो है इस कनेक्शन को अभी भी हिट कर रही हैं, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं ये चीज़ें रिलीज़ हो जाएंगी क्योंकि कार्ड ऐसे ही बताते हैं कि जजमेंट का टाइम आ चुका है, कहीं ना कहीं चीज़ें सॉर्ट आउट होने का टाइम आ चुका है। तो यह है व्यूअर्स रीडिंग आपके लिए। आई होप आपके साथ में रीडिंग रेजोनेट हुई होगी। अगर व्यूअर्स हुई है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं व्यूअर्स नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care yourself, God bless viewers, thank you watching guys, bye bye.